अस्सलाम this is Bilal from videowaliSarkar। और आपको याद होगा जब मैंने iPad Pro 11 inches की अनबॉक्सिंग की थी तो मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि जल्द ही मेरे पास जो iPad Pro का सबसे बड़ा वेरिएंट है, जो सबसे महंगा वेरिएंट है, वो आने वाला है, तो मैं उसकी अनबॉक्सिंग भी आपको दिखाऊंगा। और आज की ये जो वीडियो है इसके अंदर हम वही करने वाले हैं। ये iPad Pro का जो लेटेस्ट वर्जन है उसका 12.9 इंचेस वाला मॉडल है, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पर एप्पल का पहला जो मिनी एलईडी Display है वो भी हमें देखने को मिल जाएगा, जो कि एक कम्प्लीटली डिफरेंट टेक्नोलॉजी है, इससे पहले मैंने चेकआउट नहीं की। अब यहाँ पर मेरे पास जो आईपैड का 11 इंचेस वाला वेरिएंट है वो भी मौजूद है। और एक और चीज़ जो कि यहाँ पर इंटरेस्टिंग है वो ये है कि ये जो आईपैड है ये मेरे दोस्त जो एब्सोल्यूट टेक वाले हैं ना, उनका अपना पर्सनल आईपैड है। तो इसके ऊपर मैंने एक्सपेरिमेंटल तौर पर जो आईपैड OS 15 है, जो आईपैड की ऑपरेटिंग सिस्टम का लेटेस्ट वर्जन है, जिसको भी कुछ टाइम में एप्पल पब्लिक कर देगा, उसका बीटा वर्जन इंस्टॉल किया हुआ है। तो हम उसके ऊपर भी नज़र डालेंगे, कंपेयर करेंगे कि आईपैड की जो OS है वो अब जो लेटेस्ट वर्जन आ रहा है उसमें और पुराने वर्जन में क्या डिफरेंसेस हैं। और उसके अलावा हम ये भी कंपेयर करेंगे कि मिनी एलईडी Display और नॉर्मल एलईडी Display के अंदर, एलईडी तो नहीं है, एलसीडी है, उसमें क्या फ़र्क है। क्योंकि ये जो मिनी एलईडी है अकॉर्डिंग टू एप्पल ये काफ़ी हद तक उसी तरह का आपको रिजल्ट प्रोवाइड करेगी जो कि ओलेड करती है, तो आपको वो जो ब्लैक्स हैं वो अच्छे मिलेंगे। और ये पहली बार है कि कोई एप्पल की प्रोडक्ट जो है ना वो ज़रा स्लो बार आ रही है, काफ़ी स्लो बार आ रही है, वरना जनरली बड़ा स्मूथ होता है इनका एक्सपीरियंस, लेकिन ये टाइम ले रहा है भाई। I think iPad है तो उन्होंने ज़रा ज़्यादा ही स्लो किया हुआ है। इसके बॉक्स को हम यहाँ पर साइड पर कर देते हैं। मेरे पास ये वन ट्वेंटी एट जी बी वाला मॉडल है और ये जो बारह, ट्वेल्व पॉइंट नाइन इंचज़ वाला मॉडल है इसमें सोलह जी बी रैम जो है वो आपको देखने को मिल जाती है। और ये एक बहुत बड़ी डिवाइस है, लाइक ये एक सिंगल हैंडेड डिवाइस नहीं है। इनफैक्ट इसके बारे में मैं यही कहूँगा कि ये कुछ ख़ास लोग ही जो हैं वो पिक करेंगे, स्पेशली वो लोग जो कि स्केचिंग वगैरह करना चाह रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर डेफिनेटली आपको वज़न भी ज़्यादा feel होता है और ये एक बड़ी डिवाइस भी है। ये काइंड ऑफ उसी टेरिटरी में है जहाँ पर जनरली जो एप्पल की मैकबुक एयर वाली टेरिटरी होती है, ये उस टेरिटरी को टच कर रही है साइज़ वाली साइड से, ऑब्वियसली क्योंकि तेरह इंच का तो Display ही है यहाँ पर। यहाँ पर आपको कुछ पेपर वर्क देखने को मिल जाता है, एप्पल स्टिकर्स हैं जो कि साइज़ में काफ़ी बड़े हैं। और इसके अलावा इस बार बॉक्स के अंदर फिर चार्जर जो है वो एप्पल ने दे दिया है। तो यहाँ पर करेज जो है ना वो नहीं पहुँची अभी तक, करेज अभी पहुँचेगी और फिर इसमें भी आपको सिर्फ तार देखने को मिलेगी, लेकिन अभी के लिए इसके अंदर भी आपको जो चार्जर है वो देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर इसके साथ भी आपको बीस वा-, बीस वाट का अडेप्टर जो है वो देखने को मिल रहा है। तो I was thinking कि शायद ये बड़ा अडेप्टर दें, बड़े बैटरी की वजह से, लेकिन दोनों आईपैड्स के ऊपर वो ग्यारह इंच वाला हो या फिर ये तेरह इंच वाला हो, इन दोनों के अंदर जो साइज़ है चार्जर का वो सिमिलर है। इसका जो प्लास्टिक रैप है इसको हम रिमूव कर लेते हैं और निकाल लेते हैं आईपैड को। आईपैड को मैंने टर्न ऑन कर लिया है, मैं इसको Setup कर लेता हूँ, दूसरे आईपैड को बाहर निकाल लेता हूँ और उसके बाद मिलते हैं।
ओके भाई, यहाँ पर दोनों आईपैड जो है मैंने सामने निकाल लिए हैं। इस साइड पर जो आईपैड है वो थर्टीन इंचेस वाला है और यहाँ पर ये ग्यारह इंचेस वाला आईपैड है। और मैं फ्रैंकली कहूँ तो दोनों के दरमियान में बहुत बड़ा डिफरेंस है, साइज़ का भी डिफरेंस है। उसके अलावा जब आप इसको यहाँ पर होल्ड करते हैं तो इसके अंदर जो वेट का डिफरेंस है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। और मैं ये कहूँगा कि ये कंफर्टेबल नहीं है। अगर आप इसको दोनों हाथों में भी होल्ड करते हैं ना तो this is a very heavy device और आपको feel होता है कि आपने इतनी भारी डिवाइस जो है वो उठाई हुई है। कैमरा लेआउट सेम है, पूरी बॉडी के अंदर हर चीज़ जो है वो सिमिलर है। मैंने अपनी आईपैड प्रो की वीडियो में इस चीज़ को 5G का जो मॉडम था वो कह दिया था, भाई ये वो नहीं है, दिस इज़ एक्चुअली इसकी जो पेंसिल आती है उसको लगाने की जगह। बेसिकली आईफोन्स के अंदर साइड पर इसी तरह की जगह आती है जो कि आपके फाइव जी के सिग्नल्स के लिए दी गई होती है। यहाँ पर ऐसा नहीं है। uh, ये वाईफाई मॉडल्स हैं बाय the way दोनों ही। uh, इनके अगर आप साइजेस का अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो मैं ये कहूँगा कि दोनों प्रोडक्ट्स ही काफ़ी बड़ी हैं। इनफैक्ट ये जो इलेवन इंचेस वाला मॉडल है इसका भी साइज़ काफ़ी बड़ा है। जहाँ तक बात है इन दोनों के डिस्प्लेस की, तो यहाँ पर एलसीडी Display है, यहाँ पर आपको मिनी एलईडी Display देखने को मिल जाता है, जिसको चेकआउट करने के लिए सबसे पहले तो मैं यहाँ पर इसकी जो नाइट शिफ्ट है इसको तो ऑन नहीं हम करेंगे, इसको हम ऑफ कर लेते हैं, डार्क मोड को ऑन कर लेते हैं, क्योंकि डार्क मोड जैसे ही हम इसका ऑन करेंगे चीज़ें जो हैं वो ब्लैक वाली साइड पे चली जाएंगी और जैसे ही ब्लैक कलर सामने आता है ना, वहाँ पर सबसे बड़ा जो डिफरेंस है वो आपको फेस करने में आता है अगर आप दोनों आईपैड्स के दरमियान में फ़र्क जो है वो फेस करते हैं। अब शायद कैमरा में उतना वाज़ेह ना नज़र आ रहा हो, लेकिन इस आईपैड पे ये वाला जो एरिया है सारा ये काफ़ी ज़्यादा डार्क है और काफ़ी ब्लैक है, जबकि इस आईपैड के ऊपर ये वाला जो एरिया है ना इसके अंदर भी ऐसा फील हो रहा है कि यहाँ पर लाइट है। ये वही डिफरेंस है जो कि एक एलसीडी और एक ओलेड को सेपरेट बनाता है। ओलेड के अंदर होता यह है कि हर एक पिक्सल अपनी लाइट खुद जनरेट करता है। मिनी एलईडी में ओलेड से कम चीज़ है, लेकिन ये फिर भी एरियाज़ के हिसाब से काम करती है। तो आप ये समझ सकते हैं कि सबसे अच्छी ओलेड टेक्नोलॉजी है, दरमियान में मिनी एलईडी है और इस साइड पर आपके पास एलसीडी पैनल आ जाता है। तो ये एप्पल ने दरमियान की एक टेक्नोलॉजी बनाई है। और आप सोच रहे होंगे एप्पल ने मिनी एलईडी क्यों दिया है, एप्पल ने ओलेड Display क्यों नहीं दिया? तो भाई पैसा, बेसिकली ओलेड Display सबसे अच्छे बनाती है सैमसंग, जबकि मिनी एलईडी टेक्नोलॉजी जो है इस पर एप्पल काफ़ी टाइम से काम कर रही है। और इससे आगे चलकर जब ये माइक्रो एलईडी वाली साइड पे जाएगा तो फिर ये ओलेड के बराबर पर काफ़ी हद तक आ जाएगा। जहाँ तक बात है सॉफ्टवेयर की, तो 11 के अंदर मैंने अपडेटेड सॉफ्टवेयर किया हुआ है, जबकि यहाँ पर पुराना है। और सबसे पहला डिफरेंस तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पर जो आई आईपैड का 15 वर्जन है इस पर ये ऐप लाइब्रेरी जो है ये आ जाती है अगर आप लेफ्ट साइड से स्वाइप करते हैं, जबकि इस साइड पर ऐसा कुछ नहीं है। दूसरा बड़ा डिफरेंस जो है वो ये है कि विजिट्स जो कि अभी के लिए पुराने वर्जन में सिर्फ साइड पर आते थे, अब आप अपनी मेन स्क्रीन के ऊपर भी जिस तरह आईफोन में लेकर आते हैं उस तरह मूव कर सकते हैं। तो आपके जो विजिट्स हैं वो आपकी होम स्क्रीन के ऊपर भी आ जाते हैं। जहाँ तक बात है आपके नोटिफिकेशन सेंटर की, तो इसके अंदर भी जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो ये फोकसिंग का मोड है। ये आईफोन्स के अंदर भी आ रहा है। बेसिकली यहाँ पर जो do not disturb था उसके अंदर अब आपके पास कस्टमाइजेशन की ऑप्शन है, तो आप मल्टीपल ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप घर हैं तो आप पर्सनल ऑन कर देंगे, उसमें होगा ये कि आपके जितने भी ऑफिस के यार दोस्त हैं उनकी कॉलें आएंगी तो कॉल नहीं उठाई जाएगी, जबकि अगर आपके रिलेटिव्स कॉल करते हैं तो उठाई जाएगी। ऑन the other hand जैसे ही आप वर्क मोड ऑन करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके घर से आने वाली जो कॉल्स हैं वो डिक्लाइन हो जाएंगी, जबकि बाकी जो कॉल्स हैं वो आप उठा सकेंगे। तो ये इस तरह की जो कस्टमाइजेशन है वो दे दी गई है। इसके अलावा अगर आप मेजर चेंजेस की बात करते हैं तो कैमरा के कुछ फीचर्स दिए गए हैं और काफ़ी ऐसे फीचर्स हैं जो कि आईपैड और आईफोन दोनों पे आए हैं, तो उसके रिलेटेड मैं एक पूरी वीडियो बना रहा हूँ iOS 15 के ऊपर, तो वो वीडियो जो है वो भी जल्दी ही इस चैनल के ऊपर अपडेट हो जाएगी। अभी के लिए अगर आप मेरे ओपिनियंस जानना चाहेंगे तो मैं यही कहूँगा कि अगर आप एक ऐसा बंदा है जिसके पास इस स्क्रीन का कोई ख़ास यूजेज नहीं है, अगर आपने ड्रॉ वगैरह नहीं करना, अगर आपने आ, मैं ये कहूँगा कि कोई ऐसा काम नहीं करना जिसमें एक बड़े Display की ज़रूरत हो, तो I would much rather go with this 11 inch model. मुझे पता है कि Display में बहुत फ़र्क है, इवन इस वॉलपेपर के ऊपर मुझे काफ़ी जो क्वालिटी का फ़र्क है वो नज़र आ रहा है, लेकिन फिर भी ये ज़्यादा सेंस बनाता है, ये ज़्यादा पोर्टेबल है। अगर आपने ये प्रोडक्ट लेनी है ना तो आप एक बड़े ख़ास डेमोग्राफिक के लोग हैं जिनके लिए ये प्रोडक्ट ख़रीद रहे हैं। इसके अलावा अगर आप ज़्यादा डिटेल्स जानना चाहते हैं, ऐसी चीज़ें जानना चाहते हैं जो कि इन आईपैड्स के ऊपर सेम है, जैसे इसके कैमरास कैसे हैं या वो चीज़ें, तो उसके लिए आप मेरे आईपैड का ये जो प्रो का 11 वाला मॉडल है इसकी अनबॉक्सिंग देख सकते हैं। उसमें मैंने ज़्यादा डिटेल में बात की है और वो दोनों चीज़ें जो हैं वो दोनों प्रोडक्ट्स के ऊपर काफ़ी हद तक सिमिलर हैं, जैसे कि फेस आईडी वगैरह और फ्रंट कैमरा, बैक कैमरा वगैरह। अच्छा, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं ये चीज़ क्लियर कर दूं कि आज की वीडियो एज यूजुअल Sponsor की है एब्सोल्यूट टेक वालों ने। जब भी कोई ऐसी क्रेजी प्रोडक्ट होती है तो वीडियो उन्हीं की तरफ से स्पॉन्सर्ड होती है। मैं यहाँ पर उनका नंबर डाल दूंगा, do check them out. और वो अक्सर चीज़ें मंगवा भी देते हैं, लेकिन अक्सर लोग यार बगैर वजह के सिर्फ प्राइस लेने के लिए फ़ोन कर रहे होते हैं। तो अगर आपको प्राइसिंग वगैरह चाहिए हो आप जनरली व्हाट्सएप कर दिया करें, ज़रा आसानी हो जाती है। एक और क्वेश्चन जो कि मेरी जब ये 11 इंच वाली वीडियो अपलोड हुई थी तो काफ़ी ज़्यादा लोगों का आया था, वो ये था कि इस पर PUBG की परफॉर्मेंस कैसी है। वेल, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर अगर आप अल्ट्रा एच डी सेटिंग को ऑन करते हैं तो आपके पास अल्ट्रा फ्रेम रेट तक की जो ऑप्शन है वो अवेलेबल होती है। और अगर आप नीचे आ जाते हैं तो आपको बैलेंस सेटिंग के ऊपर जो एक्सट्रीम मोड है वो भी देखने को मिल जाता है। और दोनों आईपैड्स के ऊपर जो परफॉर्मेंस है वो सिमिलर है, जिसका मतलब ये है कि इनके दरमियान में जो रैम का डिफरेंस है वो आपकी गेमिंग के ऊपर असर नहीं डालने वाला, क्योंकि जितनी भी यहाँ पर सेटिंग्स हैं इनमें आपको लैग वगैरह देखने को नहीं मिलता। और ये जो अल्ट्रा सेटिंग है इसमें आपको एक्चुअल में 60 फ्रेम्स का जो रिफ्रेश रेट है उसका फ़ायदा मिलता है। और क्योंकि इन दोनों आईपैड्स के ऊपर एप्पल का प्रो मोशन Display है तो एक्सट्रीम सेटिंग्स में जो 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है वो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो फ्रेम रेट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कमाल होने वाले हैं और ओवरऑल जो गेमिंग का experience है, अगर आप एक प्रोफेशनल गेमर हैं तो काफ़ी अच्छा है। एक चीज़ ज़रूर है कि ये आईपैड इतना बड़ा है कि इवन अगर आप इसकी स्क्रीन को दोनों हाथों से भी पकड़ते हैं तो आप अपने दोनों हाथों के थ्रू भी इसकी मुकम्मल स्क्रीन को रीच आउट नहीं कर सकते। जबकि अगर आप इस साइड की बात करते हैं तो इसमें मोर और लेस अगर आप दो हाथों से इसका यूज़ कर रहे हैं तो हर एंगल से आप इसके हर एक पॉइंट पे पहुंच सकते हैं। तो गेमिंग के लिए भी I would suggest कि ये जो 11 इंच वाला आईपैड है ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। आ, इसके अलावा अगर कोई चीज़ मिस हो गई हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। और एज़ यूजुअल हमारी वीडियो आज की Sponsor की थी एब्सोल्यूट टेक वालों ने, तो उनको भी ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। वो जब भी कोई क्रेजी प्रोडक्ट होती है तो उन्हीं की तरफ से आ रही होती है। यहाँ पर सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा, दोस्तों का वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी है। इस वीडियो में इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। This is Bilal signing off, अल्लाह हाफिज़।